नमस्कार साथियों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे फिर से राजस्थान अध्ययन कक्षा 10 का हम रिवीजन कर रहे थे। आज हमारा टॉपिक रहने वाला है प्रमुख जो छतरियां हैं, हवेलियां हैं, स्मारक है और मकबरे बने हुए हैं राजस्थान के अंदर, जो एग्जाम की दृष्टि से हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और परीक्षा में यहाँ से हूबहू प्रश्न पूछे जाते हैं। तो सभी साथी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इसी के साथ आज है दशहरा और दशहरे के इस महान पर्व पर आप सभी साथियों को हार्दिक शुभकामनाएं। आप अच्छे तरीके से पढ़ते रहें, इसी प्रकार जो है दशहरा बनाते रहें। और PRATAP CLASSES के ऐप पर आपको दशहरे के इस महान पर्व पर जो है 50% ऑफ दिया जा रहा है। कितना? 50% ऑफ दिया जा रहा है। PRATAP CLASSES के ऐप को डाउनलोड करें और यहाँ पे जितनी भी टेस्ट सीरीज है वो सभी 50 रुपए में आपको मिल जाएगी, चाहे कोई भी परीक्षा की आप ही कर रहे हो, ठीक है। और दशहरे की हम बात करें तो दशहरा आपको पता है हिंदुओं का एक प्रमुख त्यौहार है और आश्विन मास के जो है शुक्ल पक्ष की दसवीं को ये जो है त्यौहार बनाया जाता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। एग्जाम में पूछा भी जाता है। दशहरा आश्विन मास के शुक्ल दसवीं को ये त्यौहार बनाया जाता है और भगवान राम ने इस दिन रावण का वध किया था। असत्य पर सत्य के विजय के रूप में जो है दशहरा बनाया जाता है, ये भी आपको याद रखना है। इसी दिन जो है सशस्त्र पूजा की भी पूजा की जाती है, जो जितने भी शस्त्र हैं उनकी पूजा की जाती है और लोग जो है नया काम शुरुआत करते हैं। आपको भी दशहरे के उत्सव के बाद में अब रीट एग्ज़ाम है तो उसके लिए आपको पशु पर एग्ज़ाम है, सीईटी के लिए आपको एक नया कार्य करना चाहिए, नई रणनीति बनानी चाहिए ताकि आप अच्छे तरीके से कामयाब हो। बात करते हैं आज के हम सेशन की और PRATAP CLASSES के ऐप को जरूर डाउनलोड करें, वहाँ पे आपको सभी टेस्ट सीरीज है वो 50 रुपये में मिल जाएगी और आज ऑफर जो है रात्रि 12 बजे तक रहने वाला है, तो इस डिस्काउंट का आप दशहरे के उत्सव का फायदा उठाएं। देखिए आगे हम बात करते हैं अपने टॉपिक की। आज का टॉपिक है स्थापत्य व शिल्प के विविध आयाम, मंदिर, हवेलियां, छतरियां, मकबरे और दरगाह है। पार्ट फर्स्ट मैंने स्थापत्य कला का पहले करवा दिया है, आज दूसरा पार्ट है। देखिए सातवीं सदी में बनना, सातवीं सदी में बना मौर्य युगीन गोल बुद्ध मंदिर कहाँ स्थित है? यह है बेराट के। याद रखना बेराट कहाँ पे है? जयपुर के अंदर। बेराट है जयपुर के अंदर है। और यहाँ पे हम बात करें तो मौर्य युगीन गोल बुद्ध मंदिर का निर्माण किया गया ए, मिले हैं। और हम बात करें तो बैराट सभ्यता आपसे पूछी जाए तो कहाँ पे है? जयपुर के अंदर है, जो भी मौर्यकालीन सभ्यता भी मानी जाती है। आगे हम बात करें सचिया माता, हरिहर व सूर्य मंदिर जो प्रतिहार शैली में बने हैं किस जिले में है? ये है ओसिया जोधपुर के अंदर। याद रखना, सचिया माता का मंदिर आपसे पूछ ले, ओसिया जोधपुर के अंदर है। हरिहर सूर्य मंदिर कहाँ पे है? ओसिया जोधपुर के अंदर है। ये डिटेल आपको याद रखनी है। आगे है गुर्जर प्रतिहार शैली का अंतिम व सबसे भव्य मंदिर जो लगभग 1016 में निर्मित किया गया था। इसकी बात कर रहे हैं, गुर्जर प्रतिहार शैली में बना हुआ अंतिम व भव्य मंदिर जो लगभग 1016 ईस्वी में निर्मित किया गया वो है सोमेश्वर किराडू मंदिर। याद रख लेना, सोमेश्वर का जो किराडू मंदिर है बाड़मेर के अंदर, ये गुर्जर प्रतिहार शैली का मंदिर है। अब प्रश्न पूछा जाता है कि गुर्जर प्रतिहार शैली के निम्न में से कौन से जो है, है बात करें कि मंदिर है, ठीक है, तो ये याद रख लेना सोमेश्वर किराडू मंदिर बाड़मेर। आगे हम बात करेंगे लगभग 850 ईस्वी में बना रणछोड़ जी का मंदिर बाड़मेर में किस स्थान पर है? ये है बाड़मेर के अंदर है स्थान खेड़ा। क्या है? खेड़ा के अंदर बाड़मेर में रणछोड़ जी का मंदिर बना हुआ है, ये आपको याद रखना है। आगे देखिए, कामेश्वर मंदिर अहुआ, रणछोड़ रणछोड़ जी मंदिर खेड़ा और नीलकंठेश्वर मंदिर के केंद्र शैली है, तो ये प्रतिहार शैली में बने हुए हैं। याद रख लेना, सीधा प्रश्न पूछा जाता है कि निम्न में से प्रतिहार शैली में बने हुए मंदिर कौन कौन सी है, कौन कौन से प्रतिहार शैली में, तो एक कामेश्वर मंदिर हो जाएगा, अहुआ के अंदर है। अहुआ कहाँ पे है? पाली के अंदर स्थान, ठीक है। ये कौन सा है? प्रतिहार शैली का है, ठीक है। फिर रण छोड़ जी का मंदिर खेड़ा, ये प्रतिहार शैली का है। और नीलकंठेश्वर मंदिर के केंद्र, ये शैली में, ये सीधे के सीधे प्रश्न पूछे जाते हैं। आपसे पूछे कि प्रतिहार शैली के प्रमुख मंदिर, ये सीधा का सीधा पक्का आरपीएससी एक प्रश्न पूछती ही पूछती है, एक प्रश्न पक्का आता है। तो देख लीजिए कौन कौन सा हम बात करें। एक तो पहला हमने बात की थी, पहले प्रश्न की हम बात करें तो देखिए एक तो आ गया ये कामेश्वर मंदिर, सीधा का सीधा ऑप्शन में डाले जाएंगे दो तीन, कामेश्वर, ठीक है, कामेश्वर मंदिर। आगे रणछोड़ मंदिर, रणछोड़ जी का मंदिर, रणछोड़ जी का मंदिर, ठीक है। और तीसरा नीलकंठेश्वर, नीलकंठेश्वर, नीलकंठेश्वर मंदिर। तो ये सारे याद रखने हैं, ठीक है। ये किस शैली के हैं? गुर्जर प्रतिहार। हम बात करें तो प्रतिहार शैली से निर्मित मंदिर है, जहां से परीक्षा में सीधा का सीधा प्रश्न आता है। ये तीन दे दिया जाएंगे, एक अलग दे दिया जाएगा, या इसका दे दिएंगे एक अलग देगा और तीन ये देंगे, ठीक है। ये याद रखना आप। कामेश्वर मंदिर आउवा पाली के अंदर है, रणछोड़ जी का मंदिर खेड़ा बाड़मेर के अंदर है, नीलकंठेश्वर मंदिर के किंदर के। आगे हम बात देखिए, बाड़ोली, नागदा का सास बहु मंदिर, उदयपुर का जगत अंबिता अंबिका मंदिर, चित्तौड़गढ़ का समदेश्वर मंदिर किस शैली में है? ये भी गुर्जर प्रतिहार शैली के अंदर है। ये भी किस शैली के हैं? गुर्जर प्रतिहार शैली के। अब आप नोट बना के, नोट्स बना के अलग से एक पेज पर लिख लो कि गुर्जर प्रतिहार शैली के कौन कौन से मंदिर है। आप देख लेना, आगे जो भी आरपीएससी के पेपर होंगे वहां पे आप कॉपी जो लिखी हुई है उस कॉपी का आके सीधा मिला लेना भी कौन सा इसने पूछा है और कौन सा छोड़ा है। ठीक है, ये लिख लेना। बाड़ोली, नागदा का सास बहू मंदिर, उदयपुर का जगत अमिता मंदिर, अंबिका मंदिर, चित्तौड़गढ़ का समदेश्वर मंदिर, ये सारे किस शैली के हैं? गुर्जर प्रतिहार शैली के हैं। और पीछे कामेश्वर मंदिर हुआ, रणछोड़ जी का मंदिर खेड़ा, नीलकंठेश्वर मंदिर के केंद्र, ये भी प्रतिहार शैली के हैं। ठीक है, याद रख लेना। आगे है एक लिंगनाथ जी के लकुलिस मंदिर का वर्तमान स्वरूप किसने दिया? ये रायमल ने दिया था। याद रख लेना, एक लिंगनाथ जी का जो लक, लकुलिस मंदिर है उसका वर्तमान स्वरूप रायमल के द्वारा दिया गया था। फिर है एक लिंगनाथ जी मंदिर के बारे में देखिए, बहुत बार प्रश्न पूछा जाता है। एक तो ये मेवाड़ राजघराने के कुल देवता हैं। एक लिंगनाथ जी क्या है? जो मेवाड़ राजवंश है उसके क्या है? कुल देवता है। एक तो ये याद रखना है। मेवाड़ शासक समय को दीवान मानते थे, ये याद रखना है। मंदिर के अहाते में कुंभा द्वारा निर्मित विष्णु मंदिर है। ये जो एक लाख जी का मंदिर है उसके बारे में बताया जा रहा है। एक तो मंदिर के अहाते में कुंभा द्वारा निर्मित विष्णु मंदिर भी है यहाँ पे, ये याद रख लेना भाई। ठीक है, तो ये मेवाड़ राजवंश के एक तो कुल देवता हो गए एक लिंगनाथ। आगे भी किराडू के मंदिर बाड़मेर के बारे में देखिए। अब हम बात करते हैं किराडू के मंदिर बाड़मेर, किराडू के मंदिर बाड़मेर के बारे में हम बात करते हैं। यहाँ से प्रश्न बार बार पूछा जाता है। देखिए, एक तो इन्हें राजस्थान का खजुराहो कहते हैं, याद रख लेना भी। सीधा प्रश्न पूछा जाता है कि राजस्थान का खजुराहो किसे कहते हैं, किस मंदिर को कहते हैं? किराडू के मंदिर है बाड़मेर के। फिर किराडू के मंदिरों में सबसे सुंदर सोमेश्वर मंदिर है। पहले मैंने बताया सोमेश्वर मंदिर है, कहाँ पे है? बाड़मेर के अंदर है। फिर है सोमेश्वर मंदिर गुप्तकालीन व क्षेत्रीय परमार व सोलंकी दिल्ली का अद्भुत उदाहरण है। ये सीधा प्रश्न पूछा जाता है, काउंटेड कर लेना। सीधा क्या पूछा जाएगा कि निम्न में से राजस्थान में कौन सा मंदिर गुप्तकालीन परमार व सोलंकी शैली का अद्भुत मिश्रण मंदिर कौन सा है, ऐसा प्रश्न बने। तो सोमेश्वर का मंदिर बाड़मेर। ये मंदिर जो है ग्यारहवीं व बारहवीं सदी में प्रतिहार शैली का अंतिम मंदिर है ये। अभी देख लो, एक तो ये हो गया प्रतिहार शैली से बना है। फिर उसके बाद हम मिश्रण की बात करें, जो शैली है बनावट की, वो गुप्तकालीन है, परमार है, सोलंकी है। लेकिन जो शैली पूरी हम बात करें, शैली किस शैली ने बनाया, वो प्रतिहार शैली के द्वारा बनाया गया, कंप्लीट। आगे ये मंदिर बाड़मेर के हाथमा गांव के समीप पांच मंदिरों का समूह है। अब ये गांव पूछा जा सकता है, कहाँ पे है ये सोमेश्वर का मंदिर? बाड़मेर के हाथमा गांव के अंदर है।
आगे देखिए, आगे बात करते हैं हम अगले पॉइंट की। मानसिंह की पत्नी कनकावती ने जगत शिरोमणि मंदिर, इतनी बार प्रश्न पूछा गया ये, जगत शिरोमणि मंदिर का निर्माण अपने पुत्र की याद में कहाँ करवाया गया? आमेर जयपुर के अंदर, ठीक है। अब याद रख लेना, मानसिंह की पत्नी थी कनकावती ने और जगत शिरोमणि मंदिर का निर्माण करवाया, ठीक है। याद रख लेना, सीधा प्रश्न क्या पूछा जाता है, जगत शिरोमणि मंदिर का निर्माण किसने कराया? जगत शिरोमणि मंदिर का निर्माण, मंदिर का निर्माण, ठीक है। तो मानसिंह की पत्नी थी किसने? कनकावती ने, ये याद रखना, सीधा प्रश्न आता है कनकावती का। फिर आगे हम बात करते हैं कहाँ पे बनवाया था, आमेर जयपुर के अंदर। आगे प्रश्न बनता है कि 1230 ईस्वी में देलवाड़ा में बने 22वें जैन तीर्थकर कौन थे? नेमिनाथ। मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? वास्तुपाल, हम तेजपाल कह सकते। 22वें तीर्थकर कौन थे? जैन धर्म के 22वें तीर्थकर। जैन धर्म की हम बात करें, जैन धर्म के 22वें तीर्थकर तीर्थंकर कौन थे? 22वें बता रहे हैं ये नेमिनाथ। नेमिनाथ, नेमिनाथ जी, इनका मंदिर मंदिर बनवाया वास्तुपाल जी ने, तेजपाल जी ने 1230 ईस्वी। आपसे पूछ ले 23वें जो तीर्थंकर थे वो कौन थे? जैन धर्म के 23वें तीर्थंकर की हम बात करें वो थे आदिनाथ, ठीक है, जो राजस्थान में कई बार पूछा ना, आदिनाथ जी को समर्पित। और 24 में कौन से हो जाएंगे? 24 में हो जाएंगे महावीर स्वामी। कौन से? महावीर स्वामी जी, ये पूछा जाता है, ठीक है। और 21वें शायद तक ऋषभ देव जी है, ठीक है। आगे गुजरात के चालुक्य शासक भीमदेव के मंत्री विमल शाह ने प्रथम जैन तीर्थंकर ऋषभ देव जी का मंदिर किस वर्ष बनवाया? ये बनवाया था जिसे विमल शाही मंदिर कहते हैं, 1003। अब प्रथम, हाँ, ये 21वें नहीं, प्रथम की आपसे पूछे तो प्रथम कौन हो जाएंगे? ये ऋषभ देव जी हो जाएंगे, मैंने जो बताया था। प्रथम कौन हो जाएंगे? ऋषभ देव जी। और 22 में नेमिनाथ जी, 23 में आदिनाथ जी और 24 में महावीर स्वामी। फिर आगे है हर्षमाता मंदिर। आगे बात करें हर्षमाता मंदिर आभानेरी दौसा के बारे में देखिए। अब आपको एक तो याद रखना है कि हर्ष जो माता मंदिर है वो है कहाँ पे? ये है आभानेरी दौसा के अंदर। ये पूछा जाता है बहुत बार, हर्षत हर्ष माता का मंदिर कहाँ पे है? आभानेरी दौसा के अंदर है। इसके बारे में देखिए, यह मंदिर गुर्जर प्रतिहार कालीन कला का उत्कृष्ट उदाहरण है। अब यह भी पूछा जा सकता है, गुर्जर प्रतिहार शैली के जितने भी आए हैं ना, कॉपी ले लो और जितने भी मंदिर है एक ऊपर लिख लो, गुर्जर प्रतिहार शैली से बने मंदिर, ठीक है। ये बुक के अंदर सारे दिए हुए हैं तो आप नोट्स बना सकते हो।
ग्यारहवीं शताब्दी में महमूद गजनवी ने इसे नष्ट भ्रष्ट कर दिया था। यह मंदिर एक विष्णु मंदिर है, यानी विष्णु को समर्पित है। याद रखना, देखिए आपने जैसे नोट्स बनाए, नोट्स में लिख देना ऊपर गुर्जर प्रतिहार शैली के मंदिर, प्रतिहार शैली के मंदिर। अब जितने भी मैंने बताए हैं ना पीछे वीडियो को रोक रोक के अच्छे तरीके से जितने भी है ऐसे नीचे उतार लो। जैसे भी आप परीक्षा दे परीक्षा देने जाओगे एक बार आपको इनका रिवीजन करना है। परीक्षा देने जाओगे तो आप जल्दी जल्दी से जो भी आपने ये मंदिर है गुर्जर प्रतिहार से लेके परमार से लेके चालुक्य से लेके धीरे धीरे जैसे आएंगे आप लिखते चलिए। फिर आपको क्या करना है, जैसे आरपीएससी का एग्जाम होगा ना तब आपको इसको जरूर पढ़ के जाना है, पक्का एक प्रश्न आता है। सीधा क्या पूछेगा, ऑप्शन देगा चार और क्या बोलेगा कि गुर्जर प्रतिहार शैली का निम्न में से मंदिर नहीं है या गुर्जर प्रतिहार शैली से बना मंदिर है। अब अगर आपको लिखा हुआ याद है तो आप अच्छे तरीके से इस पर, यानी फ्री के नंबर है, दो नंबर है या एक नंबर है, जो भी आपके प्रश्न हो। फिर हम बात करेंगे ये हर्ष माता का मंदिर कहाँ पे है, आभानेरी दौसा के अंदर। सारा का सारा जीके इस बुक के अंदर पड़ा हुआ है। हम ढूंढ रहे हैं इधर उधर बुकों में, कहीं जा रहे हैं, कोई कोई बुक लेके आ रहे हैं, लेकिन सारे एक एक लाइन में एक एक प्रश्न देखो निकाल चुके हैं। आपको तो कुछ पढ़ना ही नहीं है, अब सीधा आपको तो बस प्रश्न याद करने हैं सीधे के सीधे। तैयार है प्रश्न, बुक भी नहीं पढ़नी है। ये प्रश्न अगर आप बार बार आप रिवीजन कर लो ना, मैं कहता हूं जीके अगर 25 प्रश्न आते हैं तो 20 प्रश्न आपके बिल्कुल सही होंगे। ठीक है, 25 में से लगभग 22 ही प्रश्न हो जाएंगे सही आपके, अगर आप अच्छे तरीके से इस बुक का अध्ययन करते हो तो। आगे बाडोली चित्तौड़गढ़ के शिव मंदिर के बारे में देखिए। बाडोली शिव मंदिर है चित्तौड़गढ़, यह एक तो पंचायत शैली का है, यह इतनी बार प्रश्न आ चुका है, बहुत बार ये आरपीएससी पूछती है सीधा का सीधा उठा के कि निम्न में से पंचायत शैली का मंदिर है। फिर मुख्य मूर्तियां शिव पार्वती है। मंदिर का निर्माण हूण शासक तोरमण के पुत्र मिहिरकुल ने करवाया था। तो ये याद रख लेना। एक तो जो बाडोली के अंदर है, बाडोली है चित्तौड़गढ़ के अंदर तो शिव मंदिर बना हुआ है, उसका जो शैली है वो है पंचायतन शैली। कौन सी? पंचायतन शैली। फिर हम बात करें तो यहाँ पे मूर्तियां हैं शिव और पार्वती की। इसका निर्माण किसने कराया ये पूछा जा सकता है। हूण शासक तोरमण, तोरमण के पुत्र था मिहिरकुल ने, मिहिरकुल ने इसका निर्माण करवाया। तो आपको साथ साथ में याद करना। फिर है बारा के रामगढ़ में स्थित भंड देवरा के शिव मंदिर, ये भी इतनी बार प्रश्न आ चुका है, सारे के सारे ही पूछे गए हैं ये आरपीएससी द्वारा, सारे के सारे मंदिर बार बार पूछ रहे हैं। अब बारा के अंदर है भंड देवरा के शिव मंदिर, यह एक पंचायतन शैली का है, इसे हाड़ौती का खजुराहो कहते हैं। अब देखो ये प्रश्न बन, एक एक लाइन से प्रश्न आता है। अब पंचायतन शैली के ऊपर लिख लो, पंचायतन शैली के निम्न में से मंदिर, एक तो ये हो गया बाडोली चित्तौड़गढ़ का शिव मंदिर, दूसरा हो गया बारा के रामगढ़ में स्थित भंड देवरा के शिव मंदिर। ठीक है, फिर निर्माण मध्य वंशीय राजा मल्य वर्मा ने दसवीं सदी में करवाया था, ये याद रखना। दो प्रश्न ये अच्छे तरीके से पढ़ लेना। एक तो इसे हाड़ौती का खजुराहो कहते हैं। एक आपसे पूछे ये तो हो गया भंड देवरा शिव मंदिर, ये तो है भंड देवरा।
भंड देवरा मंदिर, भंड देवरा ये तो कहाँ पे है? भंड देवरा मंदिर ये तो है अपने बारां जिले के अंदर, बारां जिले के अंदर। एक इससे मिलता जुलता ही मंदिर है वो है, वो याद रखना है आपको, भांडा साय जैन मंदिर, भांडा साय जैन मंदिर आपको याद रखना है, भांडा साय जैन मंदिर ये कहाँ पे है? ये है अपने बीकानेर के अंदर। कहाँ पे है अभी? बीकानेर के अंदर है। तो कहते हैं कि घी से निर्मित इसकी जो है चिनाई की गई। ये भी पूछा जाता है कि घी से निर्मित कौन सा मंदिर बना हुआ है? भांडा साय जैन। दोनों मिलते जुलते हैं, ये भंड देवरा है, ये भांडा साय है। तो भंड देवरा है बारां जिले के अंदर और भांडा साय मंदिर है बीकानेर के अंदर। ये थोड़ा सा याद रखना है। आगे चलते हैं अभी हाड़ौती का खजुराहो इसे कहते हैं। एक प्रश्न रह गया अभी, रणकपुर पाली के जैन मंदिर पंद्रह पंद्रहवीं शताब्दी में किस शासक के शासनकाल में बने? राणा कुंभा के। कौन सा? रणकपुर का जो पाली मंदिर है, पाली। अब जैन मंदिर ये भी पूछे जाते हैं बहुत बार, पाली के अंदर कौन से जैन मंदिर बने हैं? जैन मंदिर पंद्रहवीं शताब्दी में राणा कुंभा। आगे देखिए, ए ये रही रणकपुर के जैन मंदिर के बारे में, ये रे यहाँ से सीधा प्रश्न आता है एक, ये सारे प्रश्न है ना पूछे गए हैं यहाँ से इस बुक से। यह भगवान आदिनाथ को समर्पित है, एक तो ये याद रखना। निर्माण करवाया था धरनी साय नामक एक जैन व्यापारी ने, ये पूछा गया बहुत बार। रणकपुर के जैन मंदिर है पाली के अंदर, इस मंदिर का निर्माण किसने करवाया? धरणी साय ने, याद रख लेना पक्का आता है। चौदह सौ चौवालीस खंभों पर स्थित यह इसे खंभों का अजायब घर कहा जाता है रणकपुर के जैन मंदिरों को। एक तो मूल गर्भगृह में आदिनाथ जी की चार मुख वाली मूर्तियां प्रतिस्थापित है, इसलिए इस मंदिर को चौमुखा मंदिर कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? चौमुखा मंदिर भी कहते हैं। अब इसमें से प्रश्न किससे आएंगे आगे? विशेषता से संबंधित आएंगे। क्या पूछा जाएगा? रणकपुर के जैन मंदिरों के बारे में सत्य कथन बताइए। चौदह सौ चौवालीस खंभों पर स्थित है इस। फिर दूसरा इसे पूछा जाएगा खंभों का इसे अजायब घर कहा जाता है, ये हो गया। तीसरा, यह मंदिर आदिनाथ जी को समर्पित है, यहाँ पे और दिया जाएगा, या कहेंगे कि ये पार्श्वनाथ जी को समर्पित है। तीसरा, इस मंदिर को चौमुखा मंदिर कहा जाता है। इनमें से कौन सा सत्य कथन है? ये विशेषता सीधी की सीधी याद कर लेना। रणकपुर के जैन मंदिर पाली के अंदर भगवान आदिनाथ जी को समर्पित है। फिर धरणी साय क्या कर दी? धरणी साय ने इनका निर्माण कर दिया, जैन व्यापारी था एक। चौदह सौ चौवालीस खंबे हैं, जिन खंभों को खंभों का अजायब घर कहते हैं, जितने भी जितने भी खंभे लगे हुए हैं। फिर चार मुख वाली आदिनाथ जी की एक तो मूर्ति है यहाँ पे, जिसे चौमुखा मंदिर कहते हैं। ये इतना याद रखना। आगे प्रश्न की हम बात करते हैं, अगले प्रश्न की क्या इंपॉर्टेंट। आठवीं सदी में गुर्जर प्रतिहार शैली में बने ओसिया के मंदिरों में शामिल मंदिर है। अब देख लीजिए, हरिहर व सूर्य मंदिर, महावीर जी मंदिर, पीपला व सचिया माता का मंदिर। वैसे आपने चर्चा कर ली, मैंने आपको बता दिया कि जो गुर्जर प्रतिहार शैली में तो ओसिया है, ओसिया स्थान कहाँ पे? जोधपुर के अंदर है।
अब पूछा भी जा सकता है कि निम्न में से ओसिया के मंदिर कौन कौन से है? तो हरिहर, सूर्य मंदिर, सचिया माता का मंदिर, महावीर जी मंदिर और पीपला। ठीक है, ये चीज याद रखनी है। आगे हम बात करें नागदा उदयपुर में बने सास बहु मंदिर, जिनका निर्माण एक हजार छब्बीस ईस्वी में गुहिल शासक श्रीधर शासक ने करवाया। किसको समर्पित है ये? ये पहले हमने वैसी चर्चा कर ली है, विष्णु को समर्पित है। अब इसका निर्माण किसने करवाया, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे लिए। इसका निर्माण किसने करवाया? जो मंदिर है अपना नागदा उदयपुर में बना हुआ है, क्या कौन सा? सास बहु मंदिर। ये है शासक है गुहिल शासक श्रीधर शासक ने। इतना याद रखना है, विष्णु को समर्पित है, ये पॉइंट बन जाता है। फिर किस काल को राजस्थान के मंदिर शिल्प का स्वर्ण काल कहते हैं, जो मंदिर सर्वश्रेष्ठ प्रकार के थे? तो ग्यारहवीं व तेरहवीं शताब्दी के। भूमिज शैली में बना सबसे प्राचीन मंदिर उसकी देखेंगे, ये भी पॉइंट नोट कर लेना, अलग कॉपी में लिख लेना। भूमि शैली का बना हुआ एक हो गया हमारा, सबसे पहले हम बात की गुर्जर प्रतिहार के, फिर ओसिया वाले लिख लेना, फिर आ जाएगा भूमि शैली के और पंचायतन शैली। ठीक है, तो ये कौन से मंदिर भूमि शैली के हैं ये देख लीजिए, यहाँ पे है ये। ठीक है, चलो देखते हैं, ये आ जाएगा सेवाड़ी का, ये सेवाड़ी जैन मंदिर है अभी पाली के अंदर। अब देख लीजिए, अब पॉइंट बन गया ना, पहला पॉइंट बन गया गुर्जर प्रतिहार शैली के मंदिर, सीधा लिख लो। दूसरा पंचायतन शैली से बने प्रमुख मंदिर लिख लो। फिर तीसरा भूमि शैली से बने मंदिर, और सीधा प्रश्न आता है यहाँ से। फिर है, अब वो क्या करेगा ऑप्शन में, एक तो देगा भूमि शैली का, एक देगा पंचायतन शैली का, एक देगा गुर्जर प्रतिहार शैली का, एक देगा अलग दे देगा एक। ठीक है, तो देखिए भी, सेवाड़ी जैन मंदिर पाली के अंदर है, महानलेश्वर मंदिर मेनाल के अंदर है, भंडदेवरा रामगढ़ के अंदर है और उडेश्वर मंदिर है बिजोलिया के अंदर। ये बने हुए हैं किस शैली के? और भूमि शैली के। ठीक है, एक तो सेवाड़ी जैन मंदिर पाली के अंदर, दूसरा महानलेश्वर महानालेश्वर मेनाल के अंदर है, भंडदेवरा रामगढ़ के अंदर है और ये रामगढ़ रबारा के अंदर वाला ही है, और उंडेश्वर मंदिर बिजोलिया के अंदर है। ठीक है, फिर मंदिरों के बारे में देखिए, वह निर्माण मंदिर सिरोही के अंदर है, घाणेराव मंदिर पाली के अंदर है, श्री महावीर जी का मंदिर करौली के अंदर। ये बहुत बार पूछा गया, तो घाणेराव मंदिर पाली में है और वह वर्माण मंदिर ये याद रख लेना ये, ठीक है, सिरोही के अंदर है वर्माण। फिर है नाडोल, नारलाई, ओसिया, रणकपुर मंदिर किस धर्म से संबंधित है? जैन धर्म के सारे के सारे। तो नाडोल और नारलोई, ओसिया, रणकपुर के मंदिर जैन धर्म के हैं।
चांदखेड़ी का जैन मंदिर किस जिले में है? झालावाड़, झालावाड़ में। देखो मोस्ट कर लेना अभी, चांदखेड़ी झालावाड़ के अंदर है। एक लिंग जी के मंदिर का निर्माण कैलाशपुरी नागदा में बप्पा रावल ने किस सदी में करवाया? आठवीं सदी में। और ये इतनी बार प्रश्न पूछा गया अभी। एक लिंगनाथ जी का मंदिर का निर्माण किसने करवाया नागदा के अंदर? तो याद रख लेना बप्पा रावल, जिसे काल भोज के उपनाम से जाना जाता है, मेवाड़ का शासक। ठीक है, हरित ऋषि के आशीर्वाद से इन्हें शासक मिली थी, मेवाड़ की गद्दी मिली थी और काल भोज की इन्हें जाना जाता है और सबसे कह सकते हैं ताकतवर शासक थे। और एक लिंगनाथ जी के मंदिर का निर्माण, ये यही प्रश्न पूछा जाता है, एक काल भोज वाला, और किस आशीर्वाद से? हरित ऋषि के आशीर्वाद से। फूल महल बूंदी में स्थित है। इसके अलावा दूसरा फूल महल कहाँ स्थित है? जोधपुर के अंदर। कहाँ पे है? जोधपुर के अंदर है। पहला फूल महल कहाँ पे है? बूंदी जिले के अंदर है। और दूसरा फूल महल आपसे पूछ ले तो जोधपुर में है। पिछोला झील के जग मंदिर महलों की नींव किसने रखी? करण सिंह में। पिछोला झील के अंदर बने हुए कौन से? जग महल मंदिर, जग मंदिर बने हुए हैं। इसका जो नींव रखी थी वो करण सिंह के द्वारा रखी गई थी। ये याद। आगे है कि उदयपुर में जगत निवास महल व प्रीतम निवास महल का निर्माण किस शासक के द्वारा करवाया गया? जगत सिंह द्वितीय के द्वारा करवाया गया था। जगत निवास महल, प्रीतम निवास महल। फिर है सालिम की हवेली, नथमल की हवेली, पटवों की हवेली किस जिले में है? जैसलमेर में। इंपॉर्टेंट कर लेना भी, आरपीएससी पूछती पूछती है इसको। सालिम सिंह की हवेली, नथमल सिंह की हवेली और पटवों की हवेली कहाँ पे है? जैसलमेर के अंदर स्थित है। आगे बीकानेर के बछावतों की हवेली का निर्माण करण सिंह बछावत ने कब किया था? सोलहवीं शताब्दी में। ठीक है, तो याद रख लेना, बीकानेर के थे बछावतों की हवेली का निर्माण करण सिंह बछावत ने करवाया था सोलहवीं शताब्दी में। फिर अब क्या है, आजकल प्रश्न भी ऐसे पूछा जाता है कि निम्न में से कौन सी जो हम बात करें हवेली सोलहवीं शताब्दी में बनी हुई है। अब इससे भी आता है, या पूछा जाए कि निम्न में से बीकानेर की बचताओं जो बछावतों की हवेली है वो किस शताब्दी में बनी हुई है? सोलहवीं, सत्रहवीं, अठारहवीं, उन्नीसवीं, इस प्रकार ऑप्शन दिए जाते हैं। मोहता, मुंदड़ा, रामपुरिया हवेली कहाँ स्थित है? बीकानेर में स्थित है। किस जिले की हवेलियों की सजावट में मुगल, किशनगढ़ व यूरोपियन चित्रशैली प्रयुक्त की गई है? बीकानेर के अंदर। सबसे पहले हमने बात की थी मंदिरों की, उसके बाद हम बात करें अब हवेलियों की। ठीक है, छत्र विलास बाग कहाँ स्थित है? कोटा के अंदर है। याद रख लेना, छत्र विलास बाग है कोटा के अंदर। राजस्थान की छतरियां देखिए भी, सवाई जय सिंह की छतरी कहाँ पे है? गेटोर। राव कल्याण की छतरी है बीकानेर में। पालीवाल ब्राह्मणों की छतरी है जैसलमेर में। सेठों की छतरी है रामगढ़ में। इंपॉर्टेंट कर लेना भी। एक तो सवाई जय सिंह की छतरी है गेटोर के अंदर, राव कल्याणमल की छतरी बीकानेर में है, पालीवाल ब्राह्मणों की छतरी बनी हुई है जैसलमेर में और सेठों की छतरी है रामगढ़ के अंदर। फिर दरगाह देखिए भी इंपॉर्टेंट, दीवान शाह की दरगाह है कपासन के अंदर। अब्दुल पीर की मजार है भवानपुरा के अंदर। ख्वाजा फखरुद्दीन की दरगाह है सरवाड़ा के अंदर। मिठे शाह की दरगाह है गागरोन दुर्ग के अंदर बनी हुई है झालावाड़ में। तो याद रखना है, दीवान शाह की दरगाह है कपासन के अंदर, अब्दुल पीर की मजार है भवानपुरा, ख्वाजा फखरुद्दीन की दरगाह है सरवाड़ा और मिठे शाह की दरगाह है गागरोन के अंदर। अब्दुल्ला खां का मकबरा कहाँ स्थित है? अजमेर के अंदर है। बावड़ियों के बारे में देखी हुई, बांदीकुई के निकट आबानेरी की चांद बावड़ी चांद नामक राजा ने बनवाई। अब याद रख लेना, आबानेरी की चांद बावड़ी कहाँ पे है? दौसा में। मेवाड़ राजा राज सिंह की पत्नी रानी राम सरदे ने उदयपुर में त्रिमुखी बावड़ी बनवाई। डूंगरपुर में स्थित नौलखा बावड़ी महारावल आसकरण की पत्नी प्रीमल दे ने बनवाई। बूंदी में रानी जी की बावड़ी का निर्माण अनिरुद्ध की पत्नी नाथावत ने सोलह सौ निन्यानवे में करवाई। एक तो आ गई मेवाड़ राजा राज सिंह की पत्नी रानी कौन थी? राम रसदे ने उदयपुर में त्रिमुखी बावड़ी बनवाई। दूसरा डूंगरपुर में स्थित है नौलखा बावड़ी। नौलखा बावड़ी कहाँ पे है? डूंगरपुर में है। महारावल आसकरण ने, आसकरण की पत्नी थी प्रीम पीम प्रीमलदे ने बनवाई। बूंदी में रानी जी की बावड़ी का निर्माण अनिरुद्ध की पत्नी नाथावत ने बनाई। तो तीनों की पत्नियों ने बनाई है और ये पूछा जाता है बार बार। नंदलाल देवड़ा की हवेली कहाँ स्थित है? फतेहपुर सीकर के अंदर स्थित है। नाटाणियों की हवेली कहाँ स्थित है? जयपुर के अंदर। अभी पूछा गया था नाटाणियों की हवेली सीईटी के अंदर आया, सीईटी 2024 के अंदर यहाँ पे पूछ लिया और कह रहे थे सर कहाँ से आ गया ये प्रश्न, कोई बुक में मिला ही नहीं। क्यों नहीं, नहीं मिला अभी यहाँ पे पड़ा ये रहा। गोरीलाल बियाणी की हवेली सीकर जिले के अंदर है। सोने चांदी की हवेली महन सर झुंझुनू में है। पंसारी की हवेली श्री माधोपुर है सीकर के अंदर। तो ये सारी छतरियां हवेलियां याद रखनी है। रत्नाकर पुंडरिक व पुरोहित प्रताप नारायण जी की हवेली किस जिले में है? जयपुर के अंदर है। बड़े मियां पोकरण व राखी हवेली किस जिले में है? जोधपुर में स्थित है। मालजी का कमरा, रामनिवास गोयनका मंत्रियों की हवेली किस जिले में है? चूरू जिले के अंदर है। फिर है बागोर की हवेली कहाँ पे है? उदयपुर के अंदर स्थित है। फिर है रूप निवास भगत जालान पोदार बगेरिया की हवेली कहाँ स्थित है? नवलगढ़ झुंझुनू के अंदर स्थित है। बछावतों की हवेली बीकानेर में अभी हमने चर्चा की। नाथूराम पोदार, सेठ जयदयाल केडिया, सीताराम सिंगतिया की हवेली कहाँ स्थित है? बिसाऊ झुंझुनू के अंदर है।
सेठ राधा कृष्ण तथा केसरदेव कानेडिया की हवेली कहाँ स्थित है? मुकंदरगढ़ झुंझुनू के अंदर है। तो ये सारी याद रखनी है आपको, अच्छी तरीके से पढ़ना है। फिर है चार चौक की हवेली, चेतन राम की हवेली लक्ष्मणगढ़ सीकर के अंदर है। एक तो चार चौक की हवेली और लक्ष्मण चेतराम की हवेली, कौन सा? चेतराम की हवेली, ये है लक्ष्मणगढ़ सीकर के अंदर। ताराचंद रुइया की हवेली कहाँ पे है? रामगढ़ सीकर के अंदर। गोपाल सिंह की छतरी कहाँ पे है? करौली के अंदर है। मूसी महारानी की छतरी कहाँ पे है? अलवर में है। फिर सवाई जय सिंह की छतरी कहाँ पे है? गेटोर जयपुर में बनी हुई है। एक जैसे नौ महल किस दुर्ग में है? नाहरगढ़ दुर्ग में, ठीक है, ये पूछा गया था अभी। एक जैसे नौ महल, अभी इस किसमें पूछा गया? स्टेनोग्राफर में। स्टेनोग्राफर में पूछा क्या गया था? एक जैसे नौ कक्ष, इसने क्या दे दिया? एक जैसे नौ कक्ष कहाँ बने हुए हैं? किसने बनवाए थे? माधव सिंह ने बनवाए थे नाहरगढ़ दुर्ग के अंदर अपनी उपासना के लिए। कल्याणमल की छतरी कहाँ पे स्थित है? बीकानेर के अंदर है। कन्या कल्याणमल की छतरी कहाँ पे है? बीकानेर के अंदर है, ठीक है। तो ये लगभग हमारी जो है हवेलियां, स्मारक और छतरियां कंप्लीट हो चुकी है। तो सभी साथी डेली इस बुक का रिवाइज करें और डेली हम पढ़ते जाएंगे जैसे जैसे हम अरे आगे टॉपिक आएंगे। अब चल रही है हमारी कला और संस्कृति, इससे पहले हमने इतिहास पढ़ा और अब कला संस्कृति कंप्लीट हो जाएगी। धीरे धीरे कुछ टॉपिक रहे हैं, उसके बाद में हम कक्षा नौ स्टार्ट कर देंगे। तो सभी साथी एक बार वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।